शुरुआत करते हैं madhya pradesh की उनतीस लोकसभा सीटों से। फलौदी सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार madhya pradesh की दो लोकसभा सीटों पर congress पार्टी को कामयाबी हासिल होने वाला अनुमान लगाया गया है। दो सीटें congress को दे दी गई है, तो वहीं madhya pradesh की 27 लोकसभा सीटों पर भारतीय जनता पार्टी एक तरफा कब्जा करने में कामयाब हो सकती है। madhya pradesh में भारतीय जनता पार्टी की सरकार है। इसके अलावा हरियाणा राज्य की टोटल 10 लोकसभा सीटें हैं और सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार हरियाणा की दो लोकसभा सीटों पर congress पार्टी को कामयाबी हासिल होने वाला अनुमान है, तो वहीं हरियाणा की एक लोकसभा सीट पर जेजेपी को कामयाबी हासिल होने वाला अनुमान लगाया गया है। तो वहीं हरियाणा की सात लोकसभा सीटों पर भारतीय जनता पार्टी एक तरफा कब्जा करने में कामयाब हो सकती है। इसके अलावा कर्नाटक राज्य की टोटल 28 लोकसभा सीटें हैं। सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार कर्नाटक की चार लोकसभा सीटों पर congress पार्टी को कामयाबी हासिल हो सकती है। इसके अलावा कर्नाटक की 24 लोकसभा सीटों पर भारतीय जनता पार्टी एक तरफा कमल खिलाने में कामयाब हो सकती है। तेलंगाना राज्य की टोटल 17 लोकसभा सीटें हैं, यहां पर congress का राज है। सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार तेलंगाना की 10 लोकसभा सीटों पर congress पार्टी एक तरफा कब्जा कर सकती है, तो वहीं टीआरएस और अन्य मिलाकर के चार लोकसभा सीटों पर जीत हासिल कर सकते हैं। तो वहीं तेलंगाना की तीन लोकसभा सीटों पर भारतीय जनता पार्टी कमल खिलाने में कामयाब हो सकती है। इसके अलावा तमिलनाडु राज्य की टोटल उनचालीस लोकसभा सीटें हैं और आज की ताजा सर्वे के अनुसार congress पार्टी तमिलनाडु की आठ लोकसभा सीटों पर एक तरफा कब्जा करने में कामयाब हो सकती है। तो वहीं डीएमके को सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार इकतीस सीटों पर जो कामयाबी हासिल होने वाला अनुमान है, तो वहीं तमिलनाडु की किसी भी सीट पर भारतीय जनता पार्टी अपना खाता नहीं खोल पाएगी। इसके अलावा केरल राज्य की टोटल 20 लोकसभा सीटें हैं। आज की ताजा सर्वे के अनुसार congress पार्टी केरल में 18 लोकसभा सीटों पर एक तरफा कब्जा करने में कामयाब हो सकती है। तो वहीं केरल की दो लोकसभा सीटों पर एलडीएफ को कामयाबी हासिल होने वाला अनुमान लगाया गया है। हालांकि केरल में भारतीय जनता पार्टी अपना खाता खोलने में भी कामयाब नहीं होगी, जीरो सीटें दी गई है। इसके अलावा आंध्र प्रदेश राज्य की टोटल 25 लोकसभा सीटें हैं। सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार आंध्र प्रदेश की आठ सीटों पर वाईएसआरसीपी का कब्जा रह सकता है, तो वहीं सत्रह लोकसभा सीटों पर टीडीपी एक तरफा कब्जा करने में कामयाब हो सकती है। लेकिन यहां पर congress पार्टी और भारतीय जनता पार्टी का खाता भी नहीं खुलेगा, दोनों को ही जीरो सीटें सट्टा बाजार दे रहा है। इसके अलावा उत्तर प्रदेश राज्य की टोटल 80 लोकसभा सीटें हैं और आज की ताजा सर्वे के अनुसार उत्तर प्रदेश की एक लोकसभा सीट पर congress पार्टी को कामयाबी हासिल हो सकती है, तो वहीं समाजवादी पार्टी को चार सीटें मिलने का अनुमान सट्टा बाजार ने लगाया है। तो वहीं अपना दल यूपी में दो सीटों पर कब्जा कर सकता है। इसके अलावा आरएलडी को भी दो सीटें मिलने का अनुमान है। तो वहीं भारतीय जनता पार्टी यूपी की इकहत्तर लोकसभा सीटों पर एक तरफा कब्जा करने में कामयाब हो सकती है। इसके अलावा पंजाब राज्य की टोटल तेरह लोकसभा सीटें हैं, जहां congress पार्टी को पांच सीटें मिलने का अनुमान है। पंजाब की पांच सीटें congress को दे दी गई है। इसके अलावा पांच सीटों पर आम आदमी पार्टी का पंजाब में एक तरफा कब्जा रहने वाला अनुमान है। इसके अलावा एक सीट पर अकाली दल का कब्जा रहने वाला अनुमान आज की ताजा सर्वे में सट्टा बाजार द्वारा लगाया गया है। तो वहीं पंजाब की दो सीटों पर भारतीय जनता पार्टी कमल खिलाने में कामयाब हो सकती है आज की ताजा सर्वे के अनुसार। इसके अलावा झारखंड राज्य की टोटल चौदह लोकसभा सीटें हैं और आज की ताजा सर्वे के अनुसार झारखंड में congress पार्टी का खाता भी नहीं खुलेगा, जीरो सीटें दी गई है। तो वहीं जेएमएम को झारखंड में दो लोकसभा सीटों पर कामयाबी हासिल होने वाला अनुमान आज की ताजा सर्वे में लगाया गया है। इसके अलावा एजेएसयू और अन्य को एक सीट मिलने का अनुमान है। इसके अलावा झारखंड की ग्यारह लोकसभा सीटों पर भारतीय जनता पार्टी का कमल खिलने वाला अनुमान आज की ताजा सर्वे में लगाया गया है। पश्चिमी बंगाल की टोटल बयालीस लोकसभा सीटें हैं, टीएमसी का राज है। यहां पर सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार पश्चिमी बंगाल में congress पार्टी एक लोकसभा सीट पर जीत दर्ज कर सकती है। तो वहीं टीएमसी को पश्चिमी बंगाल में चौदह सीटें मिलने का अनुमान सट्टा बाजार द्वारा लगाया गया है। पश्चिमी बंगाल में सत्ताईस सीटों पर कमल खिलाने में BJP कामयाब हो सकती है। इसके अलावा महाराष्ट्र राज्य की टोटल अड़तालीस लोकसभा सीटें हैं। आज की ताजा सर्वे के अनुसार महाराष्ट्र में congress पार्टी सात लोकसभा सीटों पर कब्जा करने में कामयाब हो सकती है। तो वहीं उद्धव ठाकरे और शरद पवार का गुट दस लोकसभा सीटों पर कब्जा कर सकता है महाराष्ट्र में। इसके अलावा एनसीपी अजीत पवार को चार सीटें मिलने का अनुमान आज की ताजा सर्वे में लगाया गया है। तो वहीं शिंदे गुट वाली शिवसेना को छह सीटें मिलने का अनुमान ताजा सर्वे में लगाया गया है। महाराष्ट्र की इक्कीस लोकसभा सीटों पर भारतीय जनता पार्टी एक तरफा कमल खिलाने में कामयाब हो सकती है। इसके अलावा बिहार राज्य की टोटल चालीस लोकसभा सीटें हैं। सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार बिहार की एक सीट पर congress पार्टी को कामयाबी हासिल होने वाला अनुमान लगाया गया है। इसके अलावा आरजेडी और लेफ्ट मिलाकर के टोटल छह सीटों पर जीत दर्ज कर सकते हैं। तो वहीं जेडीयू और एलजेपी मिलाकर के पंद्रह लोकसभा सीटों पर जीत दर्ज कर सकते हैं। इसके अलावा बिहार की अठारह लोकसभा सीटों पर BJP एक तरफा कमल खिलाने में कामयाब हो सकती है। इसके अलावा असम राज्य की टोटल चौदह लोकसभा सीटें हैं। सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार असम की दो सीटों पर congress पार्टी को कामयाबी हासिल होने वाला अनुमान लगाया गया है। तो वहीं असम की बारह लोकसभा सीटों पर भारतीय जनता पार्टी एक तरफा कमल खिलाने में कामयाब हो सकती है। इसके अलावा जम्मू कश्मीर राज्य की टोटल पांच लोकसभा सीटें और ताजा सर्वे के अनुसार जम्मू कश्मीर में एक सीट पर congress पार्टी जीत दर्ज कर सकती है। एक सीट congress को दे दी गई है जम्मू की।
तो वहीं नेशनल कॉन्फ्रेंस को जम्मू कश्मीर में दो सीटों पर कामयाबी हासिल हो सकती है। इसके अलावा दो सीटों पर जम्मू कश्मीर में भारतीय जनता पार्टी कमल खिलाने में कामयाब हो सकती है सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार। इसके अलावा छत्तीसगढ़ राज्य की टोटल 11 सीटें हैं, BJP का राज है प्रदेश में। सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार छत्तीसगढ़ की एक लोकसभा सीट पर congress पार्टी को कामयाबी हासिल होने वाला अनुमान लगाया गया है। तो वहीं यहां पर 10 सीटों पर भारतीय जनता पार्टी एक तरफा कमल खिला सकती है। गोवा राज्य की टोटल दो सीटें हैं। सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार गोवा की एक लोकसभा सीट पर congress पार्टी को कामयाबी हासिल हो सकती है। तो वहीं भारतीय जनता पार्टी भी गोवा की एक लोकसभा सीट पर कामयाबी हासिल कर सकती है। इसके अलावा उड़ीसा राज्य की टोटल 21 लोकसभा सीटें और सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार उड़ीसा की एक लोकसभा सीट पर congress पार्टी को कामयाबी हासिल हो सकती है, एक सीट congress को दे दी गई है। तो वहीं उड़ीसा की 10 लोकसभा सीटों पर बीजेडी परचम लहरा सकती है। इसके अलावा उड़ीसा की 10 लोकसभा सीटों पर ही भारतीय जनता पार्टी कमल खिलाने में कामयाब हो सकती है। इसके अलावा राजधानी दिल्ली की टोटल सात लोकसभा सीटें आम आदमी पार्टी और congress ने यहां पर गठबंधन किया है। बावजूद इसके congress पार्टी और आम आदमी पार्टी को जीरो सीटें मिल रही है। सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार दिल्ली की जीरो सीटों पर इंडिया गठबंधन, तो वहीं दिल्ली की सातों की सातों लोकसभा सीटों पर भारतीय जनता पार्टी एक तरफा कमल खिलाने में कामयाब हो सकती है। सातों सीटें BJP के खाते में डाल दी गई है। इसके अलावा हिमाचल प्रदेश राज्य की टोटल चार लोकसभा सीटें हैं, congress का राज है प्रदेश में। बावजूद इसके congress और इंडिया गठबंधन सहित अन्य को जीरो सीटें सट्टा बाजार द्वारा दी गई। हिमाचल की जीरो सीटें congress को, तो वहीं भारतीय जनता पार्टी हिमाचल की चारों लोकसभा सीटों पर एक तरफा कमल खिलाने में कामयाब हो सकती है। इसके अलावा चंडीगढ़ की एक लोकसभा सीट है और पंजाब हरियाणा की राजधानी है ये, यहां पर congress और अन्य पार्टी सहित इंडिया गठबंधन को जीरो सीटें दी गई है, खाता भी नहीं खुलेगा। तो चंडीगढ़ की एकमात्र एक लोकसभा सीट पर भारतीय जनता पार्टी एक तरफा कमल खिलाने में कामयाब हो सकती है। सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार चंडीगढ़ की एक सीट BJP को दे दी गई है। इसके अलावा उत्तराखंड की पांच लोकसभा सीटों की चर्चा करें तो सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार उत्तराखंड में भी congress पार्टी अन्य और इंडिया गठबंधन का खाता भी नहीं खुलेगा, जीरो सीटें दी गई है। तो वहीं उत्तराखंड की पांचों लोकसभा सीटों पर भारतीय जनता पार्टी एक तरफा कमल खिलाने में कामयाब हो सकती है। इसके अलावा अरुणाचल प्रदेश की टोटल दो लोकसभा सीटें हैं। सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार यहां पर भी congress पार्टी और अन्य सहित इंडिया गठबंधन का खाता भी नहीं खुलेगा, इनको जीरो सीटें दी गई है। तो वहीं भारतीय जनता पार्टी यहां की दोनों लोकसभा सीटों पर एक तरफा कमल खिलाने में कामयाब हो सकती है। इसके अलावा मणिपुर की एक लोकसभा सीट है और काफी हॉट सीट है, काफी चर्चा में रही है। इसके बावजूद congress अन्य सहित इंडिया गठबंधन का मणिपुर में खाता भी नहीं खुलेगा। congress को मणिपुर में जीरो सीटें दी गई है और मणिपुर की एकमात्र एक लोकसभा सीट है जो सट्टा बाजार ने भारतीय जनता पार्टी के खाते में डाल दी है। इसके अलावा त्रिपुरा राज्य की टोटल दो लोकसभा सीटें और सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार congress और अन्य का त्रिपुरा में खाता भी नहीं खुलेगा। इंडिया गठबंधन को त्रिपुरा में जीरो सीटें मिल रही है, तो वहीं भारतीय जनता पार्टी त्रिपुरा की दोनों लोकसभा सीटों पर कब्जा कर सकती है। इसके अलावा गुजरात राज्य की टोटल 26 लोकसभा सीटें हैं, BJP का राज है प्रदेश में। बावजूद इसके congress और अन्य सहित इंडिया गठबंधन गुजरात में जीरो सीटें, कोई सीट नहीं मिल रही है। 26 की 26 सीटों पर भारतीय जनता पार्टी गुजरात में कमल खिलाने में कामयाब हो सकती है। इसके अलावा rajasthan की टोटल 25 लोकसभा सीटें हैं, प्रदेश में BJP की सरकार है। congress और अन्य सहित इंडिया गठबंधन का rajasthan में खाता भी नहीं खुलेगा, इनको जीरो सीटें सट्टा बाजार दे रहा है। तो वहीं भारतीय जनता पार्टी rajasthan की 25 की 25 लोकसभा सीटों पर एक तरफा कब्जा करने में कामयाब हो सकती है। इसके अलावा अन्य पांच सात राज्यों की एक एक सीटों वाले राज्यों की टोटल 12 लोकसभा सीटें हैं और सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार इन 12 लोकसभा सीटों पर भारतीय जनता पार्टी और congress दोनों का ही खाता ही नहीं खुलेगा, जीरो सीटें हैं। जबकि इन सभी राज्यों की जो 12 लोकसभा सीटें हैं यहां पर अन्य दलों का कब्जा रहने वाला है। NDA और UPA के घटक दल हैं वो इन सभी 12 सीटों पर एक तरफा कब्जा करने में कामयाब हो सकते हैं। लोकसभा चुनाव 2024 को लेकर सभी 543 सीटों की इस सर्वे को आसान भाषा में समझें तो फलौदी सट्टा बाजार की आज की ताजा सर्वे के अनुसार congress पार्टी लोकसभा चुनाव 2024 में पैंसठ लोकसभा सीटों पर कब्जा कर सकती है। congress को पैंसठ सीटें दी गई है। हालांकि पिछली सर्वे के मुकाबले छह सीटों का congress पार्टी को फायदा हो रहा है। इसके अलावा एक सौ उनसठ लोकसभा सीटों पर अन्य का एक तरफा कब्जा रह सकता है, जिसमें UPA और NDA दोनों के घटक दल शामिल हैं। पिछली सर्वे के मुकाबले चार सीटों का अन्य को यहां पर फायदा भी हुआ है। इन एक सौ उनसठ सीटों में से एक सौ सत्ताईस सीटें UPA की है, यानी congress के जो सहयोगी दल हैं उनकी एक सौ सत्ताईस सीटें हैं और पिछली सर्वे के मुकाबले दो सीटों का UPA को फायदा हुआ है। UPA को इन एक सौ उनसठ में से एक सौ सत्ताईस सीटें मिल रही है, तो वहीं NDA के घटक दलों को यहां पर बत्तीस सीटें मिल रही है। एक सौ उनसठ में से मात्र बत्तीस सीटें ऐसी है जो BJP की सहयोगी दल हैं। दो सीटों का पिछली सर्वे के मुकाबले यहां NDA को फायदा भी हो रहा है। और वहीं भारतीय जनता पार्टी तीन सौ उन्नीस लोकसभा सीटों पर एक तरफा कब्जा कर सकती है। लोकसभा चुनाव 2024 में भारतीय जनता पार्टी को तीन सौ उन्नीस सीटें सट्टा बाजार दे रहा है। हालांकि पिछली सर्वे के मुकाबले दस सीटों का घाटा भारतीय जनता पार्टी को हुआ है। तीन सौ उनतीस सीटें थी पिछली बार। ऐसे में UPA के पास पैंसठ सीटें तो congress की हो गई, पैंसठ सीटों पर congress पार्टी आ रही है और एक सौ सत्ताईस सीटों पर UPA के जो घटक दल हैं, सहयोगी दल हैं, वो आ रहे हैं। ऐसे में टोटल एक सौ में लोकसभा सीटों पर UPA का कब्जा रह सकता है लोकसभा चुनाव 2024 में सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार। तो वहीं NDA के NDA में 319 सीटें भारतीय जनता पार्टी की और 32 सीटें BJP के सहयोगी दलों की है, यानी 319 और 32 को मिला दिया जाए तो टोटल तीन सौ इक्यावन सीटें NDA को मिल रही है। तीन सौ इक्यावन सीटों पर लोकसभा चुनाव 2024 में NDA का कब्जा रह सकता है। ऐसे में बहुमत के लिए दो सौ बहत्तर सीटें चाहिए, जो सीधे तौर पर कहा जा सकता है कि आज की ताजा सर्वे के अनुसार भारतीय जनता पार्टी हासिल करती हुई दिखाई पड़ रही है। मोदी सरकार यानी NDA तीन सौ इक्यावन सीटों पर, लोकसभा सीटों पर एक तरफा कब्जा कर रही है। ऐसे में सट्टा बाजार ने तीसरी बार नरेंद्र मोदी जी को प्रधानमंत्री की गद्दी पर बैठा दिया है।